दिवाली हो या होली, namakpare और शक्कर पारे हर घर में बनाए जाते हैं। और आज हम बनाने वाले हैं गेहूँ के आटे के एकदम खस्ता, बहुत ही टेस्टी namakpare. एकदम परफेक्ट माप के साथ बनाएँगे, जिससे आप पहली बार में ही परफेक्ट बना लेंगे और जो भी ये namakpare खाएँगे आपकी तारीफ किए बिना नहीं रह पाएँगे। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। ये स्वादिष्ट namakpare बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 2 कप गेहूं का आटा लिया है। रेगुलर जिससे हम रोटियां बनाते हैं, मैंने वही आटा लिया है और ग्राम में ये 300 ग्राम गेहूं का आटा है। अब हम इसमें 2 चम्मच सूजी डालेंगे। ग्राम में 20 ग्राम हमने सूजी ली है। सूजी से namakpare टेस्टी और ज़्यादा खस्ता बनते हैं। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच अजवाइन डालेंगे। अजवाइन को हाथों से अच्छे से क्रश करके डालिएगा, जिससे इसकी खुशबू बहुत अच्छी आएगी। 1/4 छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर लिया है। मैंने 8 से 10 काली मिर्च को कूट कर उसका पाउडर बना लिया था। एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे। एकदम परफेक्ट मेजरमेंट के साथ आपको ये namakpare बनाना बता रही हूँ फ्रेंड्स। अब हम हाथों की सहायता से पहले सूखी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि मसाले आटे में हर तरफ अच्छे से मिक्स हो जाएं। और अब हम बीच में थोड़ी सी जगह बना लेंगे मोयन के लिए। मोयन के लिए आप घी या तेल किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। मैं यहाँ घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। मैंने यहाँ पर 6 बड़े चम्मच पिघला हुआ घी लिया है। ग्राम में देखें तो ये 75 ग्राम घी लिया है। तो 300 ग्राम आटे के लिए आपको 75 ग्राम घी या तेल का इस्तेमाल करना है। यानी कि हम जितना आटा लेते हैं उसका एक चौथाई भाग हमें मोयन के लिए इस्तेमाल करना होता है। यदि आप 1 किलो गेहूं के आटे से namakpare बना रहे हैं तो आपको 250 ग्राम घी या तेल लेना होगा। 500 ग्राम आटे से बना रहे हो तो 125 ग्राम घी या तेल लेना होगा। तो हम मोयन को एकदम बढ़िया से मिक्स करेंगे। कम से कम 3 से 4 मिनट के लिए आप मोयन को अच्छे से मिक्स कीजिए। घी के namakpare ज़्यादा स्वादिष्ट बनते हैं, इसके लिए मैंने यहाँ पर घी का इस्तेमाल किया है। बाकी तेल डालकर भी namakpare बनाए जा सकते हैं। ये देखिए, दोनों हाथों से रब करते हुए मैं इन्हें मिक्स कर रही हूँ। मोयन हमने अच्छे से लगा दिया है। अब हम गुनगुने से पानी से इसका सख्त आटा लगा करके तैयार करेंगे। पानी आप थोड़ा-थोड़ा करके डालिए और इसका एकदम सख्त आटा लगाइए। आटा सख्त होगा तो namakpare भी एकदम खस्ता बन करके तैयार होंगे। हमने आटा लगाकर तैयार कर लिया है और इतना आटा लगाने में हमारा आधा कप के लगभग पानी लग गया है। आटे को ढककर आधा घंटा के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। आटे को रखे हुए आधा घंटा हो गया है। आटा अच्छे से सेट हो गया है। इसे थोड़ा सा मसल लेते हैं और अब हम आटे को 4 भाग में डिवाइड कर देते हैं।
अब हम आटे को एक बोर्ड पर बेल लेंगे। तो देखिए, बेलने के लिए हल्का सा आपको प्रेशर लगाना होगा क्योंकि आटा हमारा सख्त है। बेलते टाइम इसके किनारे थोड़े से कटेंगे, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। जब हम इसे कट करेंगे तो ये कटे हुए किनारे हम अलग कर देंगे। तो देखिए, हमने इसे बेल कर तैयार कर लिया है। जितनी हम चपाती बनाते हैं उससे थोड़ा सा मोटा आपको बेलना है, बाकी तेल में फ्राई करते टाइम भी ये थोड़े से फूल जाते हैं। अब हम इन्हें कट करके तैयार कर लेते हैं। आप अपनी पसंद के हिसाब से इनकी शेप को कट कर सकते हो। मैं इस तरह की शेप में इन्हें कट कर रही हूँ। अब हम क्या करेंगे, साइड के जो छोटे-छोटे टुकड़े हैं उनको हटा देंगे और बाकी आटे में मिलाकर फिर से बेलकर इनके namakpare बना लेंगे। और अब हम इन्हें इस तरह से उठा लेंगे। फ्राई करते टाइम ये सब अपने आप ही अलग-अलग हो जाएंगे, तो इसकी टेंशन मत लीजिएगा। इसी तरह से मैं दूसरी लोई को भी बेल करके तैयार कर रही हूँ। और ये लीजिए, इसे भी हम इसी तरह से कट करके तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, बहुत ही आसान है ये namakpare बनाना। खाने के बाद कोई बता ही नहीं पाएगा कि ये गेहूं के आटे से बने हुए हैं। तो चलिए अब हम इन्हें फ्राई करके तैयार कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने तेल गर्म होने के लिए रखा हुआ है। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पर कर दीजिए और तेल का टेम्परेचर मीडियम गर्म होना चाहिए। एकदम परफेक्ट हमारा तेल गर्म है। अब हम इसमें ये namakpare डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिए, एकदम लो फ्लेम पर हम इन्हें फ्राई करेंगे। एकदम khasta namakpare बन करके तैयार होंगे। जब आप namakpare को तेल में डाल देते हो तो तेल में बहुत सारा झाग होगा। आप इन्हें बिल्कुल भी टच मत कीजिए, इन्हें तैर कर अपने आप ही ऊपर आने दीजिए। जब ये तैर कर ऊपर आने लगेंगे तब हम इन्हें अलट-पलट करते हुए फ्राई करेंगे। एक बैच को फ्राई होने में कम से कम आठ मिनट का समय लग जाता है। और ये लीजिए, हमारे namakpare फ्राई होकर तैयार है। तेल में से झाग खत्म हो गया है, बहुत ही अच्छा इसका कलर आ गया है। इस कलर आने तक आप इन्हें बाहर निकाल लीजिएगा, क्योंकि बाहर निकालने के बाद भी इनकी कुकिंग प्रोसेसिंग चलती रहती है। ज़्यादा डार्क कलर करके मत निकालिएगा, वरना बाहर निकालने के बाद और ज़्यादा डार्क हो जाएंगे। तो पहला बैच जब फ्राई हो रहा था तब हमने और namakpare तैयार कर लिए थे। तो इसी तरह से हम दूसरा तीसरा बैच भी फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, बहुत ही आसान रेसिपी है, बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, ट्राई कीजिएगा, आपको और आपके घर में ये सबको बहुत पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।